नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या दो डिग्री एक साथ कर सकते हैं, एक यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं या फिर अलग अलग यूनिवर्सिटी से आपको ये डिग्री करनी होती है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो B.Ed कर रहे हैं या फिर उसके साथ कॉलेज करना चाहते हैं या दो डिग्री एक साथ करना चाहते हैं, तो क्या वो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, UGC की नई गाइडलाइन क्या है, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब बात करने वाले हैं कि दो डिग्री एक साथ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो B.Ed कर रहे हैं, B.Ed है एक रेगुलर डिग्री है, जो कि जितने भी स्टूडेंट हैं B.Ed कर रहे हैं तो वो अब ये सोच रहे हैं कि हम B.Ed के साथ M.A या फिर M.Sc है वो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो आप एक यूनिवर्सिटी से है M.A और या M.Sc है B.Ed के साथ है वो नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें M.A M.Sc के अंदर है रेगुलर डिग्री भी होती है और प्राइवेट डिग्री भी होती है। तो आप B.Ed के साथ है अलग यूनिवर्सिटी से है प्राइवेट स्टूडेंट के तौर पर है आप और डिग्री है ये कर सकते हैं, मतलब मास्टर डिग्री है B.Ed के साथ आप कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आप शेखावाटी यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हैं, रेगुलर स्टूडेंट हैं और आप M.A या फिर M.Sc करना चाहते हैं तो आप शेखावाटी यूनिवर्सिटी से नहीं कर सकते, चाहे आप रेगुलर स्टूडेंट हो या फिर प्राइवेट स्टूडेंट हो, शेखावाटी यूनिवर्सिटी से दो डिग्री एक साथ नहीं होगी। और आप दूसरी यूनिवर्सिटी से है M.A या फिर M.Sc है कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप शेखावाटी यूनिवर्सिटी से B.Ed है वो रेगुलर कर रहे हैं और दूसरी यूनिवर्सिटी से प्राइवेट स्टूडेंट के तौर पर है आप M.A या फिर M.Sc है वो कर सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट है वो एक साथ है कर सकते हैं। B.Ed वो एक रेगुलर डिग्री है और M.M.Sc है उसमें कुछ रेगुलर डिग्री होती हैं और कुछ प्राइवेट डिग्री होती हैं। तो जो प्राइवेट डिग्री है वो स्टूडेंट है कर सकता है M.A या फिर M.Sc। तो B.Ed के साथ आप दो डिग्री एक साथ कर सकते हैं, लेकिन एक यूनिवर्सिटी से आप नहीं कर सकते, अलग अलग दो यूनिवर्सिटी आपको चूज करनी होंगी। यदि आप B.Ed और M.A या M.Sc दोनों रेगुलर करना चाहते हैं, एक यूनिवर्सिटी से नहीं होगी, दूसरी यूनिवर्सिटी से भी रेगुलर करना चाहते हैं, तो दोनों का समय अलग अलग होना चाहिए। मान लीजिए आपकी B.Ed का समय मॉर्निंग शिफ्ट में है तो आपका M.A या फिर M.Sc रेगुलर डिग्री है, दूसरी यूनिवर्सिटी से उसका टाइम है वो अलग होना चाहिए। कहने का मतलब आपकी B.Ed मॉर्निंग में थी तो ये इवनिंग में होनी चाहिए। तो आप दूसरी यूनिवर्सिटी से या फिर आप ओपन यूनिवर्सिटी से मास्टर डिग्री कर सकते हैं, मतलब B.Ed के साथ M.A M.Sc आप कर सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट है B.Ed के साथ मास्टर डिग्री करना चाहते हैं तो वो स्टूडेंट प्राइवेट के तौर पर है दूसरी यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं। तो ये UGC की नई गाइडलाइन है, तो जितने भी स्टूडेंट है इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि आप B.Ed के साथ आपकी मास्टर डिग्री है वो भी कंप्लीट हो जाती है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनके कंफ्यूज है या फिर जो स्टूडेंट है दो डिग्री साथ करना चाहता है तो वो दो डिग्री है साथ कर सकता है। तो जितने भी स्टूडेंट है इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू, धन्यवाद।